दोस्तों, मैं प्रिंस सैनी आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल LEARN AND GROW में। आज हम बात करेंगे Heart Attack को, हम रीजन समझेंगे इसका बर्नौली प्रिंसिपल के थ्रू, यानी कि Heart Attack को समझेंगे कि किस तरह से हम उसके अंदर बर्नौली प्रिंसिपल को अप्लाई कर सकते हैं। तो अकॉर्डिंग टू बर्नौली प्रिंसिपल इसकी हमने काफ़ी सारे एप्लीकेशंस भी देखी जो हमने बर्नौली थ्योरम पढ़ी थी। तो इसके अंदर देखिए, जब भी वेलोसिटी इंक्रीज होती है जहां पर भी, तो वहां पर प्रेशर क्या होता है, डिक्रीज होता है, और वाइस वर्सा भी करेक्ट है, यानी कि इसका उल्टा भी बिल्कुल सही है। जहां पर वेलोसिटी कम होगी वहां पर प्रेशर जो है बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। तो हमें क्या है ये याद रखना है कि वेलोसिटी जहां पर बढ़ेगी वहां पर प्रेशर जो है कम होना स्टार्ट हो जाएगा, लो प्रेशर होना स्टार्ट हो जाएगा। तो हम बात कर रहे हैं Heart Attack की, तो इसके अंदर हमें सबसे पहले तो ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम को समझना होगा। अब जो हमारे बॉडी के अंदर पंप की तरह काम करता है वो कौन होता है, वो होता है हार्ट। तो ये जो हार्ट है ये सालों साल जो है एक पंप की तरह काम करता रहता है, यानी कि पूरे बॉडी के अंदर ब्लड को सप्लाई करने का काम हार्ट का है, एक पंप की तरह। अब ये जो है आर्टरी और वेन्स के थ्रू जो है हमारा पूरा बॉडी के अंदर जो है ब्लड को सप्लाई करता है। अब जब जो ब्लड होता है वो अगर हम बात करें कि वो अवे जाए, यानी कि हार्ट से जब ब्लड दूर जाए, यानी कि हार्ट से यहाँ से दूर जाए, तो वो हमारा आर्टरीज के थ्रू जाता है, तो इसको हम बोलते हैं आर्टरी। तो आर्टरी के थ्रू वो जाता है, और ये आर्टरी होती है इनके अंदर हाई प्रेशर होता है, यानी कि जो ब्लड है प्रेशर पे होता है, तो इसलिए जो आर्टरी होती हैं थिक वाल होती हैं और इलास्टिक भी नेचर की होती हैं। अब ये जो जाता है इस तरह से सर्कुलेट करता है, और फिर जो है यहाँ पे हमारी कैपिलरीज होती हैं, और फिर जो वेन्स के थ्रू ये वापस हार्ट पर जाता है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, आर्टरीज के थ्रू जो अवे गया यानी कि पूरी बॉडी में सप्लाई हुआ, फिर आगे वो वेन्स पे गया। वेन्स जो होती हैं ये आर्टरी के कंपैरिजन में थिन वाल होती हैं, तो यहाँ जो है इस तरह से वो फ्लो करता है टुवार्ड्स द हार्ट, यहाँ से अवे फ्रॉम हार्ट गया और यहाँ टुवार्ड्स द हार्ट गया। तो इस तरह से पूरा जो सिस्टम है सर्कुलेटरी सिस्टम काम करता है बॉडी के अंदर। काफी कॉम्प्लेक्स सिस्टम है, हम इसको इजी तरीके से समझने की कोशिश कर रहे हैं, एक ओवरव्यू ले रहे हैं। तो आर्टरीज के थ्रू हार्ट ने पंप किया ब्लड। अब आर्टरीज में से क्या जाता है, ऑक्सीजन रिच ब्लड जाता है। तो ये भी हमें ध्यान रखना है, ऑक्सीजन रिच ब्लड जो है आर्टरीज से जाएगा। जो सारी बॉडी में जो भी वेस्ट है और जो कार्बन डाइऑक्साइड है जो सेल से इकट्ठा करके जो ब्लड है फिर हार्ट के पास जाता है, और फिर जो है उनको वापस जो है लंग्स के पास भेज दिया जाता है। अब लंग्स का रोल भी हमें पता होना चाहिए। लंग्स का क्या रोल है, जब आप सांस लेते हैं तो सांस लेते हैं तो जो ऑक्सीजन है वो ऑक्सीजन रिच एयर आप एक तरह से अंदर लेते हैं, फिर जो है उसको हार्ट के पास भेजा जाता है। यानी कि हार्ट के पास जो है ऑक्सीजन रिच, जो अगर हम बात करें ब्लड कहाँ से आता है, वो लंग्स के थ्रू आता है। जब हम सांस लेते हैं, ऑक्सीजन अंदर लेते हैं, तब लंग्स से जो है हार्ट पर जाता है। अब एक बात ध्यान देनी है कि यहाँ लंग्स से हार्ट की तरफ ब्लड जा रहा है, तो यहाँ पे ये जो चीज होगी ये आर्टरी नहीं होगी, इसको हम वेन बोलेंगे। तो ये हमारी वेन होगी, ना कि आर्टरी, क्योंकि टुवर्ड्स द हार्ट जा रहा है। लेकिन यहाँ से हार्ट से जब लंग्स पे जाता है तो यहाँ पे ये हमारा आर्टरी होती है। तो ये आप समझ गए होंगे कि आर्टरी और जो वेन है इनके बीच में क्या कंपैरिजन है, यानी कि अवे फ्रॉम हार्ट, यहाँ से भी देखिए अवे गया और यहाँ से भी अवे गया, तो यहाँ पे ये आर्टरीज हैं। लेकिन अगर टुवर्ड्स द देखें, यहाँ से भी टुवर्ड गया, यहाँ भी टुवर्ड गया, ये वेन्स होती हैं हमारी। अब इसके अंदर देखिए एक बात समझने की है कि यहाँ पे जो वेन्स के थ्रू आता है और फिर आर्टरी के थ्रू सर्कुलेट होता है, फिर वेन्स के थ्रू जाता है और जो मतलब वेस्ट है फिर उसको जो है लंग्स के थ्रू, जैसे कि हम कार्बन डाइऑक्साइड जो है उसको छोड़ते हैं तो वेस्ट जो है बाहर छोड़ दिया जाता है। ये पूरा सर्कुलेटरी सिस्टम चलता है। ये तो हमने सर्कुलेटरी सिस्टम के बारे में समझा। अब यहाँ पे Heart Attack की जो प्रॉब्लम है वो कैसे आती है, अब देखिए इसके लिए हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। हमने एक पंप लिया और उसके आगे एक पाइप मान लीजिए हमने लगा दिया। ये पाइप जो है मान लीजिए इसके अंदर से जो है लिक्विड फ्लो कर रहा है। जैसे ही पंप ऑन होता है इसके अंदर से लिक्विड फ्लो करना स्टार्ट हो जाता है। अब जैसे यहाँ से ये ठीक चल रहा है लिक्विड, लेकिन यहाँ पे आपने नोजल का इस्तेमाल कर लिया, नोजल का इस्तेमाल कर लिया या फिर आपने हाथ, हाथ से इसको दबा दिया, तो आपको क्या मिलेगी, इस जो इसकी वेलोसिटी जो है वो इंक्रीज हो जाएगी। वेलोसिटी इंक्रीज हो गई यानी कि प्रेशर डिक्रीज हो गया, तभी तो इसकी वेलोसिटी इंक्रीज होगी और ये दूर तक जाएगा। नोजल का यूज किया जाता है या आप हाथ से घरों के अंदर जो पाइप है उसको दबाते हैं तो दूर तक लिक्विड जाता है, क्योंकि वेलोसिटी इंक्रीज हो जाती है और प्रेशर डिक्रीज हो जाता है। यही जो रीजन है। अब हमने जब इसके अंदर नोजल लगाई या हाथ से हमने दबाया तो हमने क्या किया, एक रिस्ट्रिक्शन पैदा किया, हमने इसको एक रिस्ट्रिक्शन दिया ताकि इसकी वेलोसिटी इंक्रीज हो सके, और वेलोसिटी इंक्रीज होने के साथ प्रेशर डिक्रीज हो जाता है, ये तो ऑटोमेटिक है। अब मान लीजिए कोई आर्टरी है, अब आर्टरी के अंदर जैसे जैसे हमारी एज इंक्रीज होती है, हमारी उम्र बढ़ती है, और जो हमारी बैड हैबिट्स होती हैं खाने की, यानी कि जंक फूड ज़्यादा खाना, चलते फिरते खाना और एक्सरसाइज ना करना, बैठे रहना, तो उससे जो है जैसे जैसे एज बढ़ती है तो आर्टरीज के अंदर जो है कोलेस्ट्रॉल जमा होना स्टार्ट हो जाता है, जिसको हम प्लाक भी बोलते हैं, आप प्लाक बोल सकते हैं इसको।
तो प्लाक जमा होना स्टार्ट हो जाता है। ये प्लाक क्या है, एक तरह का एक वेस्ट मटेरियल आप कह सकते हैं कि वो जमा हो जाता है आर्टरीज के अंदर। अब यहाँ पे समझते हैं इसको, एक पाइप है, पहले तो ये ओपन था, अब यहाँ पर जो है यहाँ पे कुछ वेस्ट मटेरियल जमा हो गया जिसको हम प्लाक बोल रहे हैं मेडिकल टर्म में। तो ये जो जमा हो गया, अब ये जो है जब ये जमा हो गया तो यहाँ से जो फ्लो है, यहाँ से फ्लो आ रहा था तो यहाँ तो ये रिस्ट्रिक्ट हो गया, ये फ्लो था, यहाँ पे रिस्ट्रिक्शन उसको मिले। रिस्ट्रिक्शन मिलने का क्या मतलब है, यहाँ पर वेलोसिटी क्या होगी, ज्यादा होगी, जैसे कि हमने यहाँ पर देखा, और प्रेशर क्या होगा, डिक्रीज होगा, कम हो जाएगा। अब यहाँ पर प्रेशर, इंटरनल प्रेशर कम हो गया तो बाहर का जो प्रेशर है वो तो इसको दबाने की कोशिश करेगा, क्यों, क्योंकि अंदर कम है बाहर ज्यादा हो गया, तो ये दबने की कोशिश करेगी, यानी कि अंदर की तरफ और ज्यादा दबने की कोशिश करेगी। तो यहाँ पे दो प्रॉब्लम आ गई, एक तो ये प्लाक भी जमा हो गया, दूसरा ये जो प्रेशर है ये भी जो है बाहर ज्यादा हो गया अंदर कम हो गया। तो जैसे ही ये रिस्ट्रिक्ट होगा फ्लो, हार्ट को हमारे और ज्यादा काम करना पड़ेगा, और ज्यादा काम करना पड़ेगा, यानी कि इसको अपनी जो स्पीड है बढ़ानी पड़ेगी ताकि फ्लो प्रॉपर रहे सारी बॉडी में। तो जब स्पीड बढ़ेगी तो दोबारा से एक तरह से तो प्लाक के कारण भी स्पीड बढ़ी और प्रेशर कम हुआ, तो हार्ट ने काम करना स्टार्ट किया, उसके कारण भी स्पीड बढ़ गई, और उससे भी क्या हुआ, फिर से इसके अंदर एड ऑन हो गया, यानी कि प्रेशर अंदर और कम हो गया, बाहर से और ज्यादा लगेगा प्रेशर, और यहाँ पे ये जो है कोलैप्स हो जाती है। कोलैप्स होने से ही क्या होता है, हमारा पूरा सर्कुलेटरी सिस्टम जो है डैमेज हो जाता है, जिसको हम हार्ट फेलियर के नाम से जानते हैं और Heart Attack के नाम से जानते हैं। तो इस तरह से Bernoulli's Principle के थ्रू आप समझ सकते हैं कि Heart Attack के अंदर कितना रोल है ब्लड फ्लो का। वेलोसिटी बढ़ेगी, प्रेशर कम होगा, प्लाक जमा होने के कारण हुआ ये सब कुछ। तो इसीलिए जो है Heart Attack जो है होता है। जैसे जैसे एज या हमारी कुछ हैबिट्स हैं वो गलत होती चली जाती हैं, एक्सरसाइज ना करना, बैड जो जंक फूड खाना वो खाते रहना हर समय, तो इस तरह की जो चीज़ें हैं तो ये हमारे Heart Attack का कारण बनती हैं। तो इसलिए कहा जाता है कि एक्सरसाइज भी करें, रोज़ आधा एक घंटा एक्सरसाइज भी ज़रूर करें, और इसी तरह से अपनी हैबिट्स जो है उनको भी सुधारें और अपने जो खाने पर और अपने व्यायाम पर ज़रूर ध्यान दें। तो thank you video देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल LEARN AND GROW पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।